Hello traders, welcome to smart money teaching. And आज के वीडियो में हम बात करेंगे sweep plus C H O C H entry module के बारे में। तो अभी रिसेंटली ही मैंने यूट्यूब पे एक वीडियो अपलोड किया था liquidity sweep के बारे में, जिसमें मैंने बताया था कि liquidity sweep होने पर हमें मार्केट में एक ट्रेड अपॉर्चुनिटी मिलती है। तो स्वीप होने पर किस तरीके से हमें ट्रेड अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, उसी के बारे में आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का वीडियो आपको एंड तक देखना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और अगर आप चैनल पे नए हैं so don't forget to subscribe. तो सबसे पहले हम Confirmation checklist को देखते हैं कि sweep plus C H O C H entry module में हमें किन स्टेप्स को फॉलो करना है। सो यहाँ पे पहली four step higher time frame में होगी एंड जो लास्ट स्टेप है वो लोअर टाइम फ्रेम में होगी। ओके, तो अभी यहाँ पे पहले तो हम स्ट्रक्चर मैपिंग ही करेंगे। पहले तो हम मार्केट का डायरेक्शन देखेंगे, वैलिड है वैलिड लो देखेंगे, एसओबी मार्क करेंगे, जो हम हर एंट्री मॉड्यूल में करते हैं। जो पूरा हम स्ट्रक्चर मैपिंग करते हैं वो हर एंट्री मॉड्यूल में होगा। तो इसमें हमारी पहली तीन स्टेप तो स्ट्रक्चर मैपिंग की ही होगी। तो स्टेप वन, हमें पहले हायर टाइम फ्रेम का मार्केट डायरेक्शन देखना है कि मार्केट डायरेक्शन क्या है, अप ट्रेंड है, डाउन ट्रेंड है, रेंजिंग है, चॉपी है। उसके हिसाब से स्टेप टू हमें valid high and valid low mark करना है। And then valid high valid low mark होने के बाद step three smart order block mark करना है। तो पहले तो हम माइंड में यही लेके चलते हैं कि IDM C H O C H entry module हम यूज लेंगे जब मार्केट हमारे स्मार्ट ऑर्डर ब्लॉक में रिटेस्ट करेगा। जो liquidity sweep अपॉर्चुनिटी होती है ना, वो इंस्टेंट होती है, उसको हम पहले से डिफाइन करके नहीं रख सकते कि यहाँ पे इस लो का स्वीप होने वाला है तो हम यहाँ पे liquidity sweep के थ्रू अपॉर्चुनिटी देखेंगे। तो यहाँ पे पहले से तो हम वही हमारे स्ट्रक्चर मैपिंग करेंगे और ऑर्डर ब्लॉक बनाएंगे और ऑर्डर ब्लॉक में आने का वेट करेंगे and then IDM C H C H entry module लेकर के ट्रेड लगाएंगे। बट अगर हमें कहीं पे liquidity sweep देखने को मिल जाता है तो हमें फिर हमारा एंट्री मॉड्यूल स्विच करना होता है स्वीप मॉड्यूल पे। तो अगर आपको कहीं पे भी liquidity sweep दिखता है, मान लो आईडीएम स्वीप हो गया या हमारा कोई ऑर्डर ब्लॉक स्वीप हो गया या फिर इंजीनियरिंग liquidity sweep हो गई, तो आपको सीधा liquidity sweep, sweep plus C H O C H entry module use करना है, राइट। जैसे ही स्वीप दिखता है आपको जाना है लोअर टाइम फ्रेम में कंफर्मेशन लेने। अभी स्वीप में लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन क्या होगी, तो स्टेप फाइव होती है जो हम लोअर टाइम फ्रेम में लेते हैं, वहां पे हम कंफर्मेशन देखते हैं जो कि होती है सी एच ओ सी एच। जब भी स्वीप मिल रहा है तो वहां पे आपको इंड्यूसमेंट देखने की जरूरत नहीं होती, सी एच ओ सी एच मिलते ही आप वहां पे ऑर्डर ब्लॉक देख करके ट्रेड प्लेस कर सकते हो। ओके, और वन मोर थिंग, स्वीप होते ही आपको ये अपॉर्चुनिटी देखनी है। अगर मार्केट liquidity sweep करके ऑलरेडी निकल चुका है तब आप लेट अपॉर्चुनिटी देख रहे हो तो वो आपके लिए रिस्की हो सकता है। तो ये ट्रेड हमें इंस्टेंटली मिलती है और इसको हमें इंस्टेंटली ही लगाना होता है। अगर आप थोड़े से भी लेट होते हो तो फिर आप वहां पे अगर ट्रेड लगाओगे तो वो थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, वहां पे आपके एस एल हिट हो सकते हैं। तो मेक श्योर आप टाइम पे liquidity sweep देख पाओ और उस पर ही आप ट्रेड लगा पाओ डायरेक्ट। ओके, तो यहाँ पे हमें ये स्टेप फॉलो करना है। चलिए अब इसके अब एग्जाम्पल देख लेते हैं एक बार। तो let's go in charts and talk about real chart example. Okay traders, तो आ चुके हैं हम Real Chart पे और अभी हम हैं यूरोकेड के डेली टाइम फ्रेम में। तो जैसे कि मैंने बताया था liquidity sweep अगर आप हायर टाइम फ्रेम के बेस पे ही देखोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो मैं हमेशा हायर टाइम फ्रेम के बेस पे ही liquidity sweep की अपॉर्चुनिटीज देखती हूँ, तो मैं आपको उसी के हिसाब से शेयर करूंगी। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम मार्केट का जैसे हम मैपिंग करते हैं ना नॉर्मली, वैसे ही हमें मैपिंग करना है। तो अगर हम करंट मार्केट डायरेक्शन देखें, पहली स्टेप वही होती है मार्केट डायरेक्शन। तो यहाँ पे हमें नीचे की तरफ एक चेंज ऑफ कैरेक्टर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे देखो ये लो है, इसका नीचे ब्रेक हुआ है in opposite direction, market up trend कर रहा था, देन यहाँ पे नीचे सी एच ओ सी एच देखने को मिला है। तो अगर हमें डेली टाइम फ्रेम में सी एच ओ सी एच मिल रहा है तो मतलब मार्केट नीचे जा सकता है। तो डायरेक्शन डाउन ट्रेंड लग रही है। ओके, करंट में भी हम देखें तो मार्केट ने नीचे की तरफ ये नॉर्मल लोज भी ब्रेक किए हैं। ओके, तो मार्केट की डायरेक्शन कंफर्म हो चुकी है। मार्केट डायरेक्शन कंफर्म होने के बाद हम valid high and valid low mark करते हैं। तो अगर हम करंट के valid high valid low mark करें तो यहाँ पे हम यहाँ से मैपिंग स्टार्ट करते हैं। तो देखो ये वाला हाई था, इसने अपने से प्रीवियस पुलबैक आईडीएम को ग्रैब किया, सो ये हाई वैलिड हाई बन गया। फिर ये वाला लो बना, इस लो ने ऊपर जाकर के इस वैलिड हाई को ब्रेक किया, तो ये लो वैलिड लो बन गया। तो अभी तो मैं अप ट्रेंड के valid high valid low mark कर रही हूँ। ओके, फिर ये वाला हाई बना, इस हाई ने भी अपने से प्रीवियस पुलबैक आईडीएम को ग्रैब किया, तो ये हाई बन गया वैलिड हाई। फिर यहाँ पे क्या हुआ ना, इस हाई ने नीचे आकर के हमारे वैलिड लो को भी ब्रेक कर दिया, तो मतलब हमें यहाँ पे नीचे की तरफ एक major C H O C H देखने को मिला है। सो यहाँ पे major C H O C H मिल गया है, तो फिर ये हाई तो वैलिड हाई बन चुका है। अभी वैलिड लो देखना होगा, तो ये वाला लो है, इस लो ने भी अपने से प्रीवियस पुल बैक को ग्रैब किया है। तो यहाँ पे देखो इससे प्रीवियस वैलिड पुल बैक, ये वैलिड नहीं है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये माइनर हो जाएगा, ये बड़ा वाला मेजर हो जाएगा। तो अगर हम माइनर मेजर दोनों में से किसी को भी देखें, मार्केट ने ग्रैब कर लिया है। ओके, तो आईडीएम ग्रैब हुआ तो ये लो वैलिड लो बन गया, वैलिड हाई वैलिड लो मिल गए। अभी अगर हम तीसरी स्टेप पे जाए, स्मार्ट ऑर्डर ब्लॉक देखें, हमारी थर्ड स्टेप एसओबी मार्क करना। सो हमारे ऑर्डर ब्लॉक कौन सा होगा, ये वाला। हमारा आईडीएम से पहले वाला ऑर्डर ब्लॉक भी यही बन रहा है और एक्सट्रीम ऑर्डर ब्लॉक भी यही बन रहा है, तो मतलब हमारा एक ही एसओबी है। ओके, तो ये हमारा डेली का स्मार्ट ऑर्डर ब्लॉक बना। थर्ड स्टेप भी कंप्लीट। ओके, फिर मार्केट इस ऑर्डर ब्लॉक पे आया है, राइट। एंड then यहाँ पे मैंने एक अपॉर्चुनिटी भी गेट करी हुई है पास्ट में, उसके बारे में मैंने केस स्टडी भी बना रखी है जिसको आप चेक कर सकते हो, Euro CAD case study. Okay, so यहाँ पे मार्केट आया था एंड then यहीं पे ही फिर हमें लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन मिल रही है। तो जिस टाइम फ्रेम के एरिया में मार्केट है उसी टाइम फ्रेम में हमें कंफर्मेशन मिल रही है, तो ये एक और अच्छा साइन है कि हाँ मार्केट नीचे जा सकता है। तो यहाँ पे देखो मार्केट ऑर्डर ब्लॉक में आया है, तो अभी हमें यहाँ पे वापस से कंफर्मेशन मिल रहा है। हमें यहाँ पे माइनर सी एच सी एच मिला है, इस लो से प्रीवियस पुल बैक ये वाला होगा, तो इसको इसने नीचे ब्रेक किया, सी एच सी एच मिल गया। एंड then फिर हम आईडीएम देखते हैं, तो यहाँ पे करंट लो कौन सा है, दिस वन। तो इससे प्रीवियस वैलिड पुल बैक, इससे प्रीवियस यहाँ पे देखो ये वैलिड पुल बैक बन रहा है, ये बेरिश कैंडल है, उसका सिक्योर हाई ग्रैब हुआ है नेक्स्ट कैंडल के थ्रू, तो यहाँ पे ये एज ए इंड्यूसमेंट काम करेगा। ओके, इंड्यूसमेंट बन गया। अभी हम ऑर्डर ब्लॉक देख सकते हैं, तो एक होता है आईडीएम से पहले वाला एरिया, तो यहाँ पे एक हमारा ये ऑर्डर ब्लॉक बन सकता है कि नहीं, लेट्स सी, इसके पास इम्बैलेंस है तो ये एरिया बनेगा, इम्बैलेंस नहीं होगा तो फिर हम नहीं ले सकते। ओके, इसके पास इम्बैलेंस है, यहाँ पे देखो बहुत छोटा इम्बैलेंस है बट है, तो ये हमारा आईडीएम से पहले वाला ऑर्डर ब्लॉक बन जाएगा। ये बड़ी वाली बेरिश कैंडल, इसने प्रीवियस कैंडल के हाइस की लिक्विडिटी ग्रैब करी है और इसके पास एक छोटा सा इम्बैलेंस है, तो ये बन गया डिसीजनल ऑर्डर ब्लॉक। एक होगा extreme order block. Extreme order block कौन सा होता है, यहाँ पे हमारे हाई के पास में, तो देखो इनके पास इम्बैलेंस नहीं है, इस बुलिश कैंडल के पास इम्बैलेंस है, तो हम इस इम्बैलेंस से लेकर के हाई तक मार्क कर सकते हैं। ओके, तो इम्बैलेंस का जहाँ से मेन ओपनिंग हो रहा है वहां से हाई तक, तो ये हो जाएगा एक्सट्रीम एरिया। ओके, तो अभी हम यही सोच करके चल रहे हैं कि मार्केट एरिया में आएगा तो फिर हम लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन लेंगे, I D M N C H O C H, फिर ट्रेड लगाएंगे। बट यहाँ पे क्या हुआ ना, यहाँ पे करंटली स्वीप हो रहा है, liquidity sweep. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मार्केट ने हमारे डिसीजनल ऑर्डर ब्लॉक को ग्रैब किया, साथ के साथ ऊपर की ये लिक्विडिटी को स्वीप किया है। ओके, यहाँ पे देखो इन हाइस को मार्केट स्वीप कर रहा है, और देखो ये एक एज ए इंजीनियरिंग लिक्विडिटी होगा हमारे एक्सट्रीम ऑर्डर ब्लॉक के नीचे का first valid pull back. Engineering liquidity में मैंने आपको ये एक्सप्लेन किया है, तो इससे नीचे का फर्स्ट वैलिड पुल बैक ये वाला है, तो ये हमारी ईएनजी लिक्विडिटी भी है। तो यहाँ पे क्या हुआ ना, हमारी इंजीनियरिंग लिक्विडिटी का स्वीप हुआ है।
तो जैसे ही यहाँ पे liquidity sweep हुआ, अभी हमें इंस्टेंटली हमारा एंट्री मॉड्यूल चेंज कर लेना है। तो ये हमारा इंस्टेंटली होता है, हम पहले से डिफाइन नहीं करके रखते कि हाँ यहाँ पे स्वीप ही होने वाला है, राइट। तो यहाँ पे जैसे ही स्वीप हुआ, मतलब हमें यहाँ पे sweep plus C H O C H entry module use लेना होगा। तो जैसे ही आपको liquidity sweep दिखा है, आपको सीधा लोअर टाइम फ्रेम में जाना है और लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन लेनी है। तो let's go in one hour time frame. तो यहाँ पे हमें क्या स्ट्रक्चर मिला उसको हम देखते हैं। तो अभी हम आ चुके हैं वन आवर टाइम फ्रेम में और ये वही बॉक्स है जो अभी अभी मैंने डेली टाइम फ्रेम में मार्क किया था। तो यहाँ पे ये लाइन हमारी वो इंजीनियरिंग लिक्विडिटी है जो स्वीप हुई है। तो स्वीप होते ही हमें सीधा लोअर टाइम फ्रेम में कंफर्मेशन देखना है। तो यहाँ पे हमें कंफर्मेशन क्या देखना है lower time frame, C H O C H, only C H O C H. आपको इंड्यूसमेंट एंड ऑल कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे ये liquidity sweep करते ही नीचे की तरफ हमें minor C H O C H मिला है। ओके, यहाँ पे देखो इस लो का नीचे ग्रैबिंग हुआ है, इस हाई से प्रीवियस वाली पुल बैक, ये मेजर हो जाएगा, ये माइनर हो जाएगा, मैं मेजर वाला ले रही हूँ। ओके, तो यहाँ पे सी एच ओ सी एच मिल गया। अभी हम सीधा ऑर्डर ब्लॉक देख करके ट्रेड अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम ऑर्डर ब्लॉक देखें सी एच ओ सी एच मिलने पे, जब भी आप ट्रेड देख रहे हो मेक श्योर हमेशा एक्सट्रीम एरिया ही चूज करो। एक्सट्रीम ऑर्डर ब्लॉक हम उसे भी बोलते हैं जो सबसे लास्ट ऑर्डर ब्लॉक होता है। सबसे लास्ट ऑर्डर ब्लॉक ये वाला बन रहा है, यहाँ पे देखो दिस बेरिश कैंडल। ओके, तो हम क्या कर सकते हैं ना, हम इस ऑर्डर ब्लॉक पे ट्रेड प्लेस कर सकते हैं। स्टॉप लॉस मेन हाई के ऊपर या ऑर्डर ब्लॉक से थोड़ा सा ऊपर रखना है, जो कि हो रहा है ट्वेंटी पिप्स के आसपास। ओके, तो इस तरीके से ये ट्रेड अपॉर्चुनिटी लग सकती है। अभी टारगेट कैसे सेट होगा, अभी जैसे कि यहाँ पे हमारा ये इंजीनियरिंग liquidity sweep का अपॉर्चुनिटी है, तो मार्केट में हमारा एक्सट्रीम ऑर्डर ब्लॉक बचा हुआ है, मार्केट ऊपर भी जा सकता है, तो हमें टारगेट स्मॉल ही रखना होगा। तो करंट का लो देखिए वन आवर में, तो यहाँ पे देखो करंट लो ये वाला बन रहा है, तो या तो आप इस लो पे टारगेट सेट कर सकते हो, ओके, और या फिर इम्बैलेंस पे। अभी यहाँ पे कोई इम्बैलेंस नहीं है तो हमें इसी लो पे रखना होगा। ओके, तो इस तरीके से टारगेट सेट हो सकता है। देखो मार्केट ऊपर गया, मार्केट ने एंट्री करी एंड देन मार्केट ने बहुत टाइम स्पेंड किया यहाँ पे एंड फिर नीचे आया एंड देन टारगेट हिट किया, दिस टीपी गॉट हिट। तो इस तरीके से ये जो ट्रेड होती है ये हमें इंस्टेंटली लगानी होती है। ओके, आई होप समझ में आया हो। So thank you so much for watching whole video. I hope आपको इस वीडियो से वैल्यू मिली हो। अगर आपको वैल्यू मिली है सो लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। और अगर आपको लगता है कि इस वीडियो को शेयर करना चाहिए तो please share it with your trader friends. अभी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो bye bye, have a blessed day guys and let's become one percent together.